गुजरात मे सियासी तकरार के बीच कांग्रेस ने अपने नए अध्यक्ष की घोषणा कर दी है। अब तक पार्टी में उपाध्यक्ष का पद संभाल रहे राहुल गांधी को अब पार्टी की कमान सौंप दी गई है। कांग्रेस वर्किंग कमेटी के ऐलान के साथ ही पार्टी कार्यकर्ताओं में जबरदस्त उत्साह का माहौल है। पार्टी कार्यालय पहुंचकर कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं। आप देख सकते हैं कार्यकर्ता पटाखे फोड़ रहे हैं, एक दूसरे को बधाई दे रहे हैं, नाच गा रहे हैं। राहुल गांधी को अध्यक्ष बनाए जाने से कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर है। सभी पार्टी कार्यालय पहुंचकर जश्न में डूबे हुए हैं। अब तक पार्टी की कमान सोनिया गांधी के हाथ में थी, लेकिन अब सोनिया गांधी पार्टी की पूर्व अध्यक्ष हो गई हैं। वैसे राहुल गांधी गुजरात चुनाव प्रचार में मशरूफ हैं, इसलिए वो 16 दिसंबर को आधिकारिक रूप से पदभार ग्रहण करेंगे। आप देख सकते हैं कार्यकर्ता जश्न में डूबे हुए हैं। सभी राहुल गांधी के अध्यक्ष बनाए जाने पर काफी खुश नजर आ रहे हैं, नाच गा रहे हैं, एक दूसरे को बधाई दे रहे हैं। तो कांग्रेस में राहुल युग का आगाज हो चुका है।